बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। halwai style rabdi बनाएंगे, ये लच्छेदार rabdi बनाएंगे आज। बाज़ार से जो हम rabdi लाते हैं ये उससे कहीं ज़्यादा testy है। अगर आपने इस rabdi को घर पे बना लिया तो बाहर से लाना तो भूल ही जाएंगे, क्योंकि घर पे बनी हुई rabdi का टेस्ट जो होता है वो ज़्यादा अच्छा होता है। जिसको भी ये rabdi सर्व की मैंने, वो यही बोला, ऐसी testy rabdi पहले कभी नहीं खाई। इसको बनाना बहुत आसान है। तो अब rabdi बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने एक केजी दूध लिया है, मतलब एक किलो दूध लिया है। Rabdi बनाने के लिए फुल फैट दूध लिया है मैंने। गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है। दूध में अच्छा उबाल आने देंगे और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे ताकि जो दूध है वो तले में ना चिपके। दूध की जो फ्लेम है अभी मैंने हाई रखी है। एक उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे ही rabdi बनाएंगे। ये rabdi मैं इस बर्तन में बना रही हूँ। वैसे जब भी आप rabdi बनाएं तो लोहे की कढ़ाई में बनाएं, क्योंकि कढ़ाई जो होती है वो काफ़ी फैली हुई होती है, उसमें बनाना काफ़ी आसान हो जाता है। चाहे तो आप सिल्वर का फ्राई पैन ले लें, फैली हुई चीज़ में rabdi बनाना काफ़ी आसान हो जाता है। जैसा कि देख रहे हैं आप, इसमें उबाल आ चुका है। तो बस इस तरीके से इसकी जो मलाई है वो साइडों पे करते रहना है। गैस का फ्लेम लो कर दिया है। अब बस लो फ्लेम पे ही rabdi को बनाएंगे। इसमें ज़्यादा कुछ करना तो है नहीं, बहुत ही आसान है इसको बनाना। बस इसमें उबाल आता रहेगा और साइडों पे इसकी जो मलाई है वो लगाते रहेंगे। साइडों पे मलाई लगाने से इसके लच्छे से बन जाएंगे। मलाई को साइडों पे लगाते रहें और बीच में से दूध को चलाते रहें ताकि जो दूध है वो तले में ना चिपके। Rabdi बनाने के लिए हमें ज़्यादा कुछ चाहिए होता है नहीं, बहुत आसान तरीके से ये बन जाती है। लेकिन हाँ, इसको बनाने में थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है। अगर rabdi को कढ़ाई में बनाएंगे तो उसको बनाना काफ़ी आसान हो जाएगा, क्योंकि कढ़ाई की जो चौड़ाई होती है वो काफ़ी होती है। उसमें हम साइडों से मलाई लगाते रहेंगे और बीच-बीच में इस तरीके से चलाते रहेंगे। इस बर्तन की चौड़ाई थोड़ी कम है, बीच से चलाने में इसे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी मुझे, क्योंकि इसकी जो गहराई है, मतलब जो इसकी चौड़ाई है वो थोड़ी कम है। लेकिन हाँ, इस बर्तन में भी बिल्कुल perfect rabdi बनकर तैयार हुई है। शुगर इसमें ऐड कर दी है। चावल खाने वाला जो चम्मच होता है उसी से मैंने इसमें तीन चम्मच शुगर ऐड कर ली है। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें शुगर ऐड करें, कम या ज़्यादा आपको जितनी भी पसंद हो उतनी शुगर ऐड करें। Rabdi में वैसे शुगर कम ही डालते हैं। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। इसमें दूध काफ़ी कम रह गया है।
rabdi बनकर बिल्कुल तैयार है। देख ही सकते हैं ठंडी होने के बाद ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो गई है। इसकी जो मलाई है वो साइडों से भी निकाल लेंगे। देख ही सकते हैं rabdi कितनी लच्छेदार बनी है। ये जो rabdi बनाने के लिए मैंने बर्तन लिया था, इसका जो तला था काफ़ी मोटा था, तो इस वजह से बिल्कुल भी तले में नहीं चिपकी है ये rabdi. जब भी rabdi बनाने के लिए बर्तन लें तो मोटे तले का ही लें और rabdi बनाते वक्त ध्यान रहे दूध में एक उबाल हाई फ्लेम पे लगाएंगे, फिर हमें गैस का फ्लेम लो कर देना है और rabdi बनने तक गैस का फ्लेम लो ही रखना है। बिल्कुल लच्छेदार rabdi बनकर तैयार है, देख ही सकते हैं। ये rabdi जिसको भी सर्व करेंगे तो वो तारीफ़ें करते थकेगा नहीं और घर की बनी हुई इस rabdi का टेस्ट वो कभी भूलेगा नहीं, क्योंकि ये rabdi वाकई में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। नेक्स्ट आप लोग कौन सी recipe सीखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं और ये वीडियो आप लोग किस सिटी से देख रहे हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर करें। rabdi को मैंने बाउल में निकाल लिया है। तो एक किलो दूध में कितनी rabdi बनी है? ये जितनी भी rabdi है दो बाउल और एक बाउल में हाफ बाउल भर गया है, मतलब टू एंड हाफ बाउल इसमें भर गए हैं। तो इस विंटर्स ये rabdi आप बनाएंगे या नहीं कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपको देखने से पता चल ही रहा होगा ये rabdi खाने में कितनी टेस्टी होगी, क्योंकि इसके लच्छे जो हैं वो काफ़ी अच्छे बने हैं। इसकी गार्निशिंग कर देंगे बादाम से, आप चाहे तो पिस्ता भी डाल सकते हैं। वैसे इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत होती नहीं है और बाज़ार में भी इसमें कोई मेवा नहीं डालते हैं, क्योंकि ये वैसे भी टेस्टी ही होती है। वैसे भी अब विंटर्स आ रहे हैं, विंटर्स में आप लोग क्या खाना पसंद करते हैं, rabdi या गाजर का हलवा, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब बातें तो बहुत हो गई, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।